साथियों, sabka sath sabka vikas ये सिर्फ एक नारा नहीं है, बल्कि ये सुशासन की आत्मा है। देश का कोई वर्ग, कोई व्यक्ति, कोई क्षेत्र अवसरों से वंचित ना रहे, यही प्रयास हमारी सरकार कर रही है। भाइयों बहनों, कल पूरे देश ने देखा है कि किस प्रकार लोकसभा में एक ऐतिहासिक बिल पास किया गया है। आजादी के इतने दशकों के बाद गरीबी के कारण बड़ी असमानता को स्वीकार करते हुए उसका समाधान खोजने का एक प्रयास किया गया है। सामान्य श्रेणी के, जनरल कैटेगरी के गरीब परिवारों को शैक्षणिक संस्थानों और सरकारी सेवाओं में आरक्षण मिले, इस तरफ एक महत्वपूर्ण बड़ा कदम उठाया गया है। और मजा यह है, क्योंकि मुझे मालूम है कि पहले भी नारेबाजी बहुत हुई, चुनावों के समय घोषणाएं भी बहुत हुई, और तब मैं सबको खुल करके कहता था, चुनाव में लाभ हो गैर लाभ हो उसकी परवाह नहीं करता था। मैं बता देता था कि देखिए, 50% के बाहर कोई अगर वादा करता है तो सब बेईमानी करते, ऐसा मैं कहता था, क्योंकि 50% के ऊपर जाना है तो संविधान संशोधन के बिना नहीं जा सकते हो। अगर उसके सिवाय किसी ने वादे किए थे तो कोई दलितों को जो मिला है उसमें चोरी करना चाहता था, कोई आदिवासियों से मिला है उसमें चोरी करना चाहता था, कोई ओबीसी को मिला है उसमें चोरी करना चाहता था, और उसमें से निकाल निकाल करके किसी की झोली भरना चाहता था ताकि उनकी वोट बैंक की झोली भर जाए। और इसलिए हमने कहा था कि ये पहले संविधान संशोधन इसके लिए आवश्यक होता। और आज मुझे खुशी है, जो बात मैं कभी मुख्यमंत्री के नाते बोला करता था, आज प्रधानमंत्री के नाते मैंने उस बात का पालन किया, संविधान संशोधन की दिशा में आगे बढ़े।
और दलितों से कुछ भी चोरी किए बिना, आदिवासियों के हक को छीने बिना, ओबीसी के हक में से कोई भी कमी किए बिना अतिरिक्त संविधान संशोधन करके मैंने मेरे देश के सवर्णों के, उच्च वर्ण के लोगों को भी गरीब बच्चों की चिंता करने का काम किया है। कुछ लोग ये कहते हैं कि मोदी जी ये चुनाव के समय क्यों लाए? मुझे बताइए, ऐसे कोई छह महीने हमारे देश में जाते हैं क्या जब कहीं ना कहीं चुनाव ना हो? अगर तीन महीने पहले लाता तो आप कहते हैं मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान के तेलंगाना के चुनाव के लिए लाए हो। उसके पहले लाता तो आप कहते थे कर्नाटक के चुनाव के लिए लाया हूं। यानी हिंदुस्तान में चुनाव साल में दो दो बार चलते रहते हैं, कहीं ना कहीं चुनाव चलते रहते हैं। और इसीलिए मैं कहता रहता हूं कि लोकसभा और विधानसभा के चुनाव देश में एक साथ हो जाए, पांच साल में एक बार ही चुनाव, ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? ये खर्चा बंद होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए? ये दिन रात इसी में लगे रहना बंद होना कि नहीं होना है? सरकार पांच साल पूरा काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? वो बार बार चुनावों में लगे रहे। पुलिस के लोग कानून व्यवस्था देखेंगे कि चुनाव के डिब्बे संभालेंगे, यही चलता रहता है। लेकिन ये नेताओं को देश की चिंता नहीं है, उनको तो जो एक दूसरे का मुंह देखने को तैयार नहीं थे, चौकीदार को दूर से ही देख करके ऐसे घबरा जाते हैं, ऐसे घबरा जाते हैं।
उनको लगता है हमारा जो होगा होगा, हिसाब किताब बाद में देख लेंगे, पहले ये चौकीदार को निकालो। अरे चौकीदार गया तो सब लूट बांट करके जिंदगी गुजारा कर लेंगे, लेकिन चौकीदार है तब तक जीना मुश्किल करके जाएगा। आप मुझे बताइए, ये चौकीदार ने अपना काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? ये चौकीदार ने किसी से डरना चाहिए क्या? ये चौकीदार पर आपके आशीर्वाद है क्या? ये चौकीदार ने ईमानदारी से काम करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? देश का लूटा हुआ धन वापस आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए? गरीब का हक मिलना चाहिए कि नहीं मिलना चाहिए? हर चौकीदार, मैं हर देश को एक एक चौकीदार के रूप में खड़ा करने पर लगा हुआ दोस्तों। भाइयों बहनों, सवर्ण समाज के गरीबों के लिए जो आरक्षण का काम हुआ है, संसद ने बहुत बड़ा काम किया है। देश के हर नागरिक का, संसद के सभी साथियों का समता और समरसता की भावना को मजबूत करने के लिए जो जो भी आगे आए हैं उन सबका मैं आभार व्यक्त करता हूं। साथियों, इस कदम से देश के लाखों युवा साथियों को अवसर मिलेगा जो अभावों के कारण, गरीबी के कारण पीछे रह जाते थे। गरीबी किसी के विकास में, किसी के भी जीवन स्तर को ऊपर उठाने में अड़चन ना बने, इसके लिए ऐतिहासिक पहल की गई है। भाइयों और बहनों, सिर्फ नियुक्तों में ही आरक्षण की व्यवस्था नहीं, बल्कि देश में उच्च शिक्षा, टेक्निकल और व्यावसायिक शिक्षा के संस्थानों में हमने एक महत्वपूर्ण काम किया है। जैसे हमने ये सवर्ण समाज के गरीब लोगों के लिए आरक्षण किया, तो साथ-साथ ये भी निर्णय किया है कि जो उच्च शिक्षा की सीटें हैं उसमें 10% की वृद्धि कर दी जाएगी। हम ऐसा कोई काम नहीं करना चाहते जिससे किसी का हक छीना जाए।
साथियों, इस प्रकार की व्यवस्था को लेकर हम आगे बढ़ रहे हैं। आर्थिक स्थिति के आधार पर जो हमारे समाज में जो एक खाई बनी है, उसके आधार पर दशकों से इसकी मांग चल रही थी। इस मांग को पूरा करने का काम भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने किया है। लेकिन मैं ये भी कहूंगा कि हमें अब उन ताकतों से भी सावधान रहना है जो अपने स्वार्थ के लिए अफवाहों का बाजार गर्म करने में जुट गई है। गरीबों के दुश्मन ऐसे लोग सोशल मीडिया से लेकर के बड़े बड़े मंच पर अब झूठ फैलाने, भ्रम फैलाने के काम में जुट गए। समाज में बंटवारे से जिनका स्वार्थ सिद्ध होता है, उनकी हर चाल, हर साजिश को हमें पूरी तरह परास्त करना है।